जैसे सात हमने मुख्य छाटी है, ये अच्छी तरह याद करो। और इनमें से ही निकाल निकाल के हमने ये बनाई है, चार ये याद करो। तो डियर स्टूडेंट्स, आज जो ये है आपका, यही आपका होमवर्क है। इसके अंदर आप इनको लिखो अपनी कॉपी के अंदर, नोट्स बनाओ और रेगुलर कोई भी क्लास मिस ना करो। अगर क्लास मिस करोगे ना तो फिर आगे समझ में आना बंद हो जाएगा। तो ऐसे इनको करो। और जो अपना चैनल है सरकारी स्कूल का, KOSLIA JITENDER, इसको सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन ऑन करो, जैसे ही वीडियो डल जाएगी आपको तुरंत पता चल जाएगा और अपने देख लिया करो। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे कि fundamental physical quantities क्या होती हैं, उनकी यूनिट क्या होती है और डिराइव्ड physical quantity क्या होती है। सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर दी जाएगी। आज की जो वीडियो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर हमारी जो साइंस है उसका दो नंबर का मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न यहाँ से आता है और आपका आगे फिजिक्स के लिए बेस तैयार होता है। तो स्टार्टिंग करते हैं भाई क्लास। हमने सीखा हुआ है कि जैसे कोई मिस्त्री के बैग के अंदर क्या होते हैं, कि मिस्त्री के बैग में क्या क्या चीज़ मिलती है, पलास, पेचकस, ड्रिल मशीन, ठीक है, ये तो मिस्त्री का बैग होता है, इसके अंदर ये सारी चीज़ें मिलेंगी, चाबी, सारी चीज़ें ऐसे उसके बैग के अंदर भरी होती है। इसी तरह ही इसकी तुलना हमने कर रखी फिजिक्स के साथ। जो मिस्त्री का बैग है वो फिजिक्स के साथ हमने तुलना कर रखी है। इसके अंदर जैसे इसमें पलास, पेचकस, ड्रिल मशीन, चाबी होती है, इसी तरह इसके अंदर physical quantities होती है। जैसे बिना इस सामान के मिस्त्री अपना कोई भी काम नहीं कर पाता है, इसी तरह ही बिना physical quantities के फिजिक्स को पढ़ाना नामुमकिन है। फिजिक्स की सारी बातों को समझा जा सकता है physical quantities से, ठीक है। तो physical quantities बहुत ज़्यादा मात्रा में हमने थोड़ी इनका नाम एक बार करते हैं discuss. Mass, length, time, temperature, ये काफ़ी होती है। जैसे इसमें ये सामान है इसी तरह इसमें होती है। तो डियर स्टूडेंट, जब ये बहुत ज़्यादा इनकी अमाउंट है तो इनके अंदर से हमने बेसिक सात को रखा हुआ है। सात, वो सात fundamental physical quantities कौन सी होती है उनके बारे में हम सीखेंगे। तो फंडामेंटल का मतलब क्या होता है, बेसिक। जैसे हम कोई पहली क्लास में जाना था तो हमने बेसिक क्या चीज़ सिखाई जाती है, ए आई ई और गिनती सिखाई जा-, जाती है एक दो तीन चार की। इसी तरह ही हमारी फिजिक्स की गिनती जो है बेसिक चीज़ है यहाँ पे ये। तो ये दो नंबर का ग्यारहवीं क्लास का मोस्ट इम्पोर्टेंट पर्सन है। ये तो पेपर में हर साल आता ही आता है कि सात fundamental physical quantity कौन सी होती है। जैसे अपनी पृथ्वी के ऊपर सात चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं। सात के अंदर मतलब जैसे सात रंग होते हैं और सप्तऋषि होते हैं, सात अजूबे हैं, सात ईश्वर होते हैं, ऐसे सात काफ़ी चीज़ें होती हैं। इसी तरह ये fundamental physical quantities हैं, ये भी सात होती हैं।
ठीक है, इनके नाम याद करेंगे, इनका सिंबल और इनकी यूनिट करेंगे। तो सर सबसे पहले हमारी जो fundamental physical quantity आती है मास, फिर आती लेंथ, फिर आता है टाइम। मास, लेंथ, टाइम, उसके बाद आती है करंट, उसके बाद आता है टेम्परेचर, टेम्परेचर के बाद आती है नंबर ऑफ मोल्स, और फिर आती है ल्यूमिनस इंटेंसिटी। ल्यूमिनस इंटेंसिटी, देखो इंटेंसिटी का मतलब होता है चमक। जैसे मैं कहूँ अब देखो लाइट की इंटेंसिटी कम है क्योंकि बारिश हुई है, बादल हो रहे हैं, तो लाइट की इंटेंसिटी कम है, और पूरे धूप निकली होती हो तो लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा होती है। इंटेंसिटी का मतलब क्या होगा, चमक होता है। लाइट के केस में तो हम चमक बोलेंगे, और साउंड के केस के अंदर हम बोलेंगे तीव्रता, कि भाई साउंड की इंटेंसिटी यहीं पे, कहीं पे कोई टायर फट जाए तो एकदम बहुत ज़ोर की आवाज़ आएगी, तो वहाँ पे हम चमक नहीं कहेंगे कि आवाज़ की चमक तेज़ थी, वहाँ पे क्या बोलेंगे, वहाँ पे आवाज़ की तीव्रता बहुत तेज़ थी। तो साउंड के केस में इंटेंसिटी का मीनिंग क्या हो जाता है, तीव्रता, और लाइट के केस के अंदर क्या हो जाता है, चमक। समझ में आ गई? तो ये सात fundamental physical quantity है, और इनके अब हम सिंबल और नाम ये सारी चीज़ अभी सिखाऊंगा। तो इनको किस नाम से लिखते हैं देखो, तो अब आता है मास। मास को तो भाई बड़े एम से लिख देंगे, यहाँ पे जहाँ भी बड़ा एम लिख रखा मास हो गया। लेंथ का मतलब एल हो गया, टाइम का टी हो गया। आई नाम के अक्षर से करंट को लिखते हैं, करंट को सी से नहीं लिखेंगे क्योंकि साइंस के अंदर सी का मतलब कांस्टेंट हो जाता है। उसके बाद आता है टेम्परेचर। अब टेम्परेचर को टी से नहीं लिख सकते क्योंकि हमने तो टेम्प टी तो टाइम को दे रखा है, तो यहाँ पे इसको थीटा लिख देते हैं। ये नंबर ऑफ मोल्स का हो, इसको नंबर ऑफ मोल्स की बजाय इसका हम थोड़ा नाम चेंज करते हैं, इसको हम बोलते हैं क्वांटिटी ऑफ मैटर, कि कितनी संख्या है। जैसे मैं कहूँ एक दर्जन केले कितने होते हैं, तो क्वांटिटी कितनी उनकी, तो आप कहोगे बारह। तो इसी तरह ना क्वांटिटी ऑफ मैटर, और उसके बाद होगी ल्यूमिनस इंटेंसिटी। ठीक है, अब इनकी यूनिट देखते हैं यहाँ पे। फंडामेंटल का मतलब तो समझ में आ गया होगा। उसके बाद आती है इनकी यूनिट। यूनिट मास की क्या होगी, किलोग्राम, और सिंबल होगा उसका केजी। ठीक है, सिंबल हो जाएगा केजी। उसके बाद लेंथ की क्या होगी, मीटर, और सिंबल क्या होगा, एम। टाइम की क्या होगी, सेकंड, सिंबल क्या होगा, एस। करंट की होगी एम्पियर, और एम्पियर एक साइंटिस्ट का नाम है, और साइंटिस्ट का नाम पूरा लिखेंगे तो हम छोटे ए से शुरू करेंगे और उसके सिंबल को बड़े ए से लिखते हैं। टेम्परेचर, टेम्परेचर की होगी केल्विन, बड़े के से लिखेंगे। उसके बाद आती है क्वांटिटी ऑफ मैटर के अंदर, इसकी यूनिट होगी मोल और इसका सिंबल होगा एम ओ एल, खाली एक ई काट देनी है। और देखो यहाँ से एक ई हमने कम कर दी ना, कोई पूछे मोल क्या होता है, भाई मोल तो यूनिट है <clears throat> क्वांटिटी ऑफ मैटर्स की, और मोल क्या है इसकी, सिंबल है इसका। इसी तरह ल्यूमिनस इंटेंसिटी होती है कैंडला, और इसका सिंबल क्या होगा, सी डी। तो डियर स्टूडेंट्स, ये सात फिजिकल क्वांटिटी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बेसिक है, इनको मिला मिला के यहाँ पे ड्राइव्ड फिजिकल क्वांटिटी बनाई जाती है, उनको भी अभी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ तक कोई डाउट है तो कमेंट कर देना, बताना। ये सारा का सारा ये दो नंबर का पर्सन है कि फंडामेंटल बेसिक क्वांटिटी कौन कौन सी होती है, सारी चीज़ बता दी इसके अंदर। दो नंबर का मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन है, हर एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा, जब भी तुम्हारे यूनिट टेस्ट, क्लास टेस्ट जो भी होगा, या बाहर से कोई रिश्तेदार आओ घर में, वो भी यही बात पूछेगा कि सात fundamental physical quantity बता कौन सी है, ठीक है। तो उनको हमने ये चीज़ बता देनी है। उसके बाद देखो एक ये समझाता हूँ, नई चीज़ आती है हमारी फिजी ड्राइव्ड physical quantity. ड्राइव का मतलब होता है किसी में से कोई चीज़ निकाल ले, ठीक है। जैसे मैंने बताई थी तीन मुख्य कलर कौन कौन सा है, नीला, हरा और लाल, ठीक है। ये तो बेसिक कलर है। बाकी किसी ने पीला कलर बनाना हो तो, तो पीला बनाएँगे कैसे, हरा और लाल मिला के पीला बन जाएगा। काला बनाना हो तो इनको अलग अलग रेशियो के अंदर इनको हम मिला के बना सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह ड्राइव्ड फिजिकल क्वांटिटी कैसे बनाओगे, वो fundamental physical quantity के अंदर से निकाल निकाल के बनाई जाती है। जैसे एक एग्जांपल देखते हैं यहाँ पे, जैसे देखो एक मैं फिजिकल क्वांटिटी बता रहा हूँ, स्पीड। स्पीड का फार्मूला होता है डिस्टेंस बाय टाइम, ठीक है। अब डिस्टेंस देखो, डिस्टेंस कौन सी जाती से है, लेंथ जाती से है, टाइम, टाइम हो गया, तो लेंथ की यूनिट क्या होती है, मीटर, और टाइम की क्या होगी, सेकंड, तो मीटर पर सेकंड होगी कि नहीं। तो अब नई जो फिजिकल क्वांटिटी बनाई है, जो स्पीड जो है वो बेसिक को बना लेके बनाई है, देखो, ठीक है। तो इसलिए स्पीड को हम क्या बोलेंगे, ड्राइव्ड physical quantity. समझ में आ गई बात? ऐसे काफ़ी हैं, इनका हम नाम लिखेंगे। तो dear student, derived physical quantity हम स्टडी करते हैं, तो मैं आपको इस हिसाब से पढ़ा रहा हूँ कि आप पहले चार फिजिकल क्वांटिटी याद करो, उसके बाद सारी ऑटोमेटिक याद हो जाएंगी, सारी किताब आसान लगेगी, ठीक है। तो चार कौन कौन सी हम लेते हैं। पहली नंबर एक आती है वेलोसिटी स्पीड। वेलोसिटी का हो चाहे स्पीड का हो, तो वेलोसिटी स्पीड का फार्मूला होता है, अभी डिस्कस किया था, displacement by distance by time. तो इसकी फार्मूला हो गया distance by time डिस्टेंस की क्या होते हैं? मीटर। टाइम की क्या होती है? सेकंड। तो इसकी यूनिट क्या आ गई? मीटर पर सेकंड। ठीक है, ये तो होगी इसकी यूनिट। अब हम डायमेंशन फार्मूले और पढ़ेंगे साथ के साथ इनके। तो डायमेंशन फार्मूला में क्या होता है? डिस्टेंस को हमने किस लेंथ जाती से, तो एल लिखूँ एल, टाइम को हमने किससे लिखा हुआ है? टी, ये होगा एल टी माइनस वन। तो डियर स्टूडेंट्स ये तो होगी इसकी यूनिट और ये क्या हो गया? डायमेंशनल फार्मूला। ठीक है, देखो यूनिट और डायमेंशन फार्मूला में अंतर होता है। यूनिट का मतलब तो जैसे आपने पढ़ी हुई है सारी चीज़ें, भाई मास को केजी में नापते हैं, ठीक है, तो इसकी यूनिट होगी। मास का डायमेंशन फार्मूला क्या होगा? डायमेंशन फार्मूला अलग होता है, उसको इसके सिंबल से लिखते हैं, बड़े एम से। ठीक है, <clears throat> तो अब याद करना है आपने वेलोसिटी और स्पीड का क्या होगा? एल टी माइनस वन, एक तो ये याद करना है। उसके बाद सेकंड है एसेलेरेशन। एसेलेरेशन क्या होता है? जब किसी भी वस्तु की वेलोसिटी कम या ज़्यादा हो, कम हो या ज़्यादा हो, तो उसको एक नई Physical quantity बनती है जिसको हम एसेलेरेशन बोलते हैं। अगर कम से ज़्यादा होगी तो उसको हम बोलेंगे एसेलेरेशन। जैसे हम अपनी मोटरसाइकिल की रेस दे दी तो मोटरसाइकिल पहले जीरो पे थी, फिर दस हुई, पंद्रह हुई, बीस हुई, तीस हुई, पच्चीस हुई, चालीस हुई, तो बढ़ती हुई गई है ना देखो, तो उसकी स्पीड चेंज होती गई है, तो उसको हम बोलेंगे एसेलेरेशन। फिर हमने अपनी रेस डाउन कर दी, जब वो डाउन आएगी वो चालीस से बीस होगी, बीस से दस होगी, फिर रुक भी जाएगी। तो जब रुक डिक्रीज हो तो उसको हम बोलते हैं एसेलेरेशन, तो हो गया बढ़ता हुआ, और इसको हम बोलते हैं रिटार्डेशन। ठीक है, और एक एस आता है एसेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। ये सारी तीनों बातें एक हैं, है तो Physical quantity वही। तो इसका फार्मूला क्या होता है? चेंज इन वेलोसिटी बटे टाइम। वेलोसिटी की यूनिट अभी हमने लिखी है मीटर पर सेकंड, टाइम की सेकंड होती है, तो कितनी बन जाएगी? मीटर एस की माइनस दो। अच्छा, अब इसका डायमेंशन फार्मूला करेंगे। वेलोसिटी का तो हमने पढ़ लिया कितना होता है, एल टी माइनस वन, और टाइम कितना होगा टी, तो कितना हो जाएगा एल टी की माइनस दो। एक तो ये याद करनी है, एक ये याद करनी है, दो तो ये हो गई। दो और बताता हूँ फिर सारी ऑटोमेटिक अपने आप याद हो जाएंगी। नंबर तीन, नंबर तीन आती फोर्स। फोर्स का मतलब बल। इसका फार्मूला होता है मास इंटू एसेलेरेशन। मास की यूनिट क्या होगी? केजी। एसेलेरेशन की अभी अभी पढ़ी है, मीटर एस की माइनस दो। और डियर स्टूडेंट्स ये जो यूनिट है ना, ये हमने एक साइंटिस्ट को सम्मान देने के लिए उसी के नाम पर अलॉट कर रखी है, उसका नाम है न्यूटन। ठीक है, जैसे अपने स्कूल तो है जी ट्रिपल एस कोसली, लेकिन इसको सम्मान देने के लिए हमने इसको शहीद आकाश पायलट, ताकि उसका नाम हमेशा अमर रहे, भूले नहीं आने वाली पीढ़ियाँ कि भाई शहीद आकाश पायलट कौन था, तो इसलिए हमने अपने स्कूल का नाम शहीद आकाश पायलट रखा है। ऐसे बड़े बड़े महापुरुष होते हैं ना, जो बड़ी बड़ी संस्थाएं होती हैं उनके नाम उनके ऊपर रख दिए जाते हैं। जैसे राजीव गांधी खेल खेल स्टेडियम हो गया, इंदिरा गांधी नहर हो गई और पंडित जवाहरलाल नेहरू नहर हो गई। तो ऐसे इसी तरह ही असली यूनिट तो ये है, लेकिन इसको हमने एक वैज्ञानिक का नाम दे दिया अमर करने के लिए उसको। अब इसका डायमेंशन फार्मूला और बताओ, मास का तो एम हो गया, एसेलेरेशन का ये था ही। उसके बाद चौथी आती है वर्क, वर्क और एनर्जी। वर्क एनर्जी का फार्मूला होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट होती है दो पॉइंट के बीच की शॉर्टकट दूरी। तो फोर्स का तो हमने फोर्स की यूनिट बताओ क्या थी यार, के जी मीटर एस की माइनस दो इंटू डिस्प्लेसमेंट, डिस्टेंस लेंथ जाती से है तो इसकी भी क्या होगी मीटर, ये आ गई हमारी के जी मीटर की दो एस की माइनस दो, ठीक है। और इसको जूल नाम के साइंटिस्ट का अलॉट कर रखा है। साइंटिस्ट का पूरा नाम लिखेंगे, छोटे जे से शुरू करेंगे, सिंबल होगा इसका बड़ा जे, ठीक है। डायमेंशन फार्मूला निकलवाओ भाई, फोर्स का तो यही और ये एल इसका होएगा डिस्प्लेसमेंट का, तो कितना आ गया एम एल की दो टी की माइनस दो। तो डियर स्टूडेंट्स ये चार हो गए, ये चार याद करने हमने। एक और भी ले लेते हैं हम, वो भी आगे काफ़ी फार्मूला में यूज़ होता है, वो है कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी। लिक्विड्स के अंदर होता है विस्कोसिटी। इसका डायमेंशन फार्मूला होगा एम एल की माइनस एक टी की माइनस एक। तो ये फार्मूला जो है हमने इसका डायमेंशन फार्मूला ये रखना है यहाँ पे, एम एल की माइनस एक टी की माइनस एक, ये याद कर लो ताकि आगे और फार्मूला में यूज हो। और इसकी यूनिट होती है पोइस, ठीक है। पोइसुली एक साइंटिस्ट था तो उसका पोइस बना रखा है, ये हमने कर रखा है। तो मेरे ख्याल से सारी बात धीरे धीरे समझ में आ गई होगी। जैसे मिस्त्री का बैग के अंदर औजार हैं, बिना उनके काम नहीं कर सकता, इसी तरह बिना फिजिकल क्वांटिटी के हम फिजिक्स नहीं पढ़ सकते हैं। ये जितनी भी फिजिकल क्वांटिटी है उनमें।